नमस्कार इस वक्त आप देख रहे हैं परदेश का सबसे विश्वसने वेब चैनल लाइमत परदेश और आपके साथ मैं हूँ शानवास सुल्टान चलिए खबरों के खुलासी की तरफ बढ़ा मध्यान भोजन की राशी में से लाखो रुपय के घोटाला करने का मामला सामने आया है। घोटाला करने वाला और कोई नहीं स्कूल का प्रधान पाठक ही है। जिसने करीब मध्यान भोजन की राशी में से 31 लाख रुपय का गरबर जाला किया है। जानकारी के मुताबिक खुलासा पांच साल बाद सामने आया है, जिस कारण मध्यान भोजन का कार्य संभालने वाले अधिकारी भी शक के दाइरे में आ गए है. माना जा रहा है कि अगर जिले की स्कूलों में दिये जाने वाली मध्यान भोजन की राशी के दस्तावेजों की सही तरीके से जांच की जावे तो घोटाले की राशी में इजाफा होने के साथ इससे जुड़े और भी लोग बेनकाब हो सकते हैं फिलहाल कोटवाली थाना पुलिस ने घोटाले बाज प्रधान पाठक नितिन ताइडे को गिरफतार कर लिया है एक्शली एक मामला आया है जिला पंचायत के बेबेग पचोरी साथ सायक पर्योजना अधिकारी हैं उनके द्वारा कल्ये के फाई यार कराई गई है कि मध्यान भोजन योजना में मध्यान भोजन योजना की राशी को अनाधिकरत रूप से कूट रसिच दस्तावेज को तयार कर गवन किया गया है यह गवन रूमना बिद्याले के अध्यापक नितिन ताइडे द्वारा किया गया है जो उनकी जाच में आया है LED लाइट्स की दुनिया में जाना माना नाम My World LED लाइट्स अब आपके शहर पुरहनपूर में जहां LED लाइट, गड़ लाइट्स, स्टेट लाइट्स, पैनल, सर्फेस पैनल, स्वेड लाइट्स की समस्तर रेंज मोजूद है स्रीजी सप्लाइर्स ब्रहानपूर, मोबाइल नमबर है 9926269344